स्टूडेंट्स, आज हम टॉपिक डिस्कस करते हैं effect of calcium level on neuron activity. Although कि टॉपिक बुक में इंक्लूड नहीं है, लेकिन इसका कंसेप्ट हम डिफरेंट टॉपिक्स में स्टडी करते हैं। जब हम केमिकल कोऑर्डिनेशन में कैल्सिटोनिन या पैराथार्मोन के फंक्शनिंग को या उनकी एबनॉर्मेलिटीज़ को स्टडी करते हैं, या जब हम न्यूरॉन की एक्टिविटी को स्टडी करते हैं, तो उस दौरान हम कैल्शियम का हम जिक्र कर रहे होते हैं। कैल्शियम हमारे ब्लड में या हमारे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में एक ख़ास लिमिट में मौजूद होना चाहिए। अगर ये लिमिट इंक्रीज़ कर जाता है या डिक्रीज़ कर जाता है अपने नॉर्मल लिमिट से, तो उसके लिए दो हार्मोन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं जो कि एक दूसरे के साथ एंटागोनिस्टिकली काम कर रहे होते हैं। एक है कैल्सिटोनिन जो कि थायराइड ग्लैंड से रिलीज़ होता है, और दूसरा है पैराथार्मोन जो कि पैराथायरॉयड ग्लैंड से रिलीज़ हो रहा होता है। कैल्सिटोनिन तब रिलीज़ होता है जब ब्लड के अंदर कैल्शियम लेवल अपने नॉर्मल लिमिट से ज़्यादा हो जाता है, तो ये ख़ास लिमिट में छोड़ देगा कैल्शियम को और रिमेनिंग को ब्लड से हटा देगा। इसी तरीके से जब कैल्शियम का लेवल अपने नॉर्मल लिमिट से डिक्रीज़ करता है तो उस टाइम पैराथायरॉयड हार्मोन रिलीज़ होता है, वो उस लो लेवल ऑफ कैल्शियम को नॉर्मल लेवल तक लेकर आ जाता है, मतलब उसको इंक्रीज़ कर देता है। तो इसी तरीके से ब्लड और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में कैल्शियम का लेवल हर टाइम मेंटेन रहता है। तो अब हम देखते हैं कि कैल्शियम का क्या रोल है हमारी बॉडी के ऊपर, किन सेल्स को कैल्शियम चाहिए होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं न्यूरॉन्स की। न्यूरॉन्स को हमने डिटेल में भी स्टडी कर लिया है कि जब एक्सोनल टर्मिनल तक एक्शन पोटेंशियल पहुंचता है तो वहाँ पे मौजूद होते हैं कैल्शियम के आयंस, वो भी ओपन हो जाते हैं, जिसकी वजह से कैल्शियम अंदर की तरफ मूव करता है। तो जो साइनेप्टिक वेसिकल्स होते हैं वो प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज़ हो जाते हैं और अपने न्यूरोट्रांसमीटर्स को रिलीज़ कर देते हैं साइनेप्स में, जो कि अपने स्पेसिफिक रिसेप्टर्स के साथ लिंक होंगे, जो कि मौजूद होंगे पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन की मेम्ब्रेन में, तो वहाँ पे एक्शन पोटेंशियल को जनरेट कर देंगे। तो इस तरीके से ट्रांसमिशन हो जाएगी नर्व इम्पल्स की। तो यहाँ पे हमने देखा कि कैल्शियम जब अंदर गया तो उसने न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज़ करवा दिया है साइनेप्स में। तो कैल्शियम मौजूद होना चाहिए न्यूरॉन की प्रॉपर एक्टिविटी के लिए। फिर हम बात करते हैं कि मसल्स को भी कॉन्ट्रैक्शन के लिए कैल्शियम चाहिए होता है। हमने ये डिस्कस किया हुआ है कि मसल के सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बहुत लार्ज नंबर में कैल्शियम स्टोर हुआ होता है। अब जब मोटर न्यूरॉन न्यूरोमस्कुलर जंक्शन तक अपना मैसेज लेकर आते हैं तो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में न्यूरोट्रांसमीटर्स रिलीज़ हो जाते हैं और वो न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं एसिटाइल कोलिन। अब ये एसिटाइल कोलिन मायोसाइट में जो टी ट्यूब्यूल मौजूद है, जो ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल मौजूद है, उसके अंदर रन करेंगे तो वहाँ पे मौजूद होंगे इनके अपने स्पेसिफिक रिसेप्टर्स। तो उन रिसेप्टर की वजह से मायोसाइट में एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो जाएगा। तो जो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में मौजूद होंगे कैल्शियम, तो वो रिलीज़ हो जाएंगे, सेल के साइटोप्लाज्म में आ जाएंगे। यहाँ पे मौजूद होगा ट्रोपोनिन, तो कैल्शियम ट्रोपोनिन के साथ लिंक हो जाएगा, जिसकी वजह से ट्रोपोमायोसिन में कन्फॉर्मेशनल चेंजेस आएंगे और वो एक्टिन के वो पोर्शन जिन्होंने मायोसिन के साथ लिंक बनाना है तो उनको अनएक्सपोज्ड कर देता है, जिसकी वजह से एक्टिन की अट्रैक्शन स्टार्ट हो जाती है towards the myosin, myosin link करता है तो इसी तरीके से मसल कॉन्ट्रैक्शन हो जाती है। तो यहाँ पे हमने पढ़ा कि कैल्शियम का इंपॉर्टेंट रोल होता है हमारे न्यूरॉन्स की एक्टिविटी में और हमारे मसल की कॉन्ट्रैक्शन में। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि why does hypocalcemia causes nervous hyperexcitation and spasmic contraction of muscles. Mean कि जब हमारे ब्लड में कैल्शियम का लेवल अपने नॉर्मल लिमिट से डिक्रीज़ हो जाता है तो ये कैसे हमारे न्यूरॉन्स को हाइपर एक्साइटेबल स्टेट तक लेकर आ जाते हैं, ये हमारे न्यूरॉन्स को ओवर स्टिमुलेट कर देते हैं। तो जब न्यूरॉन ओवर स्टिमुलेटेड स्टेट में आ जाते हैं तो ये जिन मसल्स को कंट्रोल कर रहे होते हैं तो उन मसल्स को भी एक्साइटेबल कर देते हैं, उनमें भी कॉन्ट्रैक्शन का मैसेज जाना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर उन्होंने कॉन्ट्रैक्शन नहीं भी करनी होती है लेकिन चूँकि उनको कंटिन्यूसली स्टिमुलेशन का मैसेज मिल रहा है तो वो कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट कर देते हैं और इसको हम बोलते हैं कि ये स्पाज्मिक कॉन्ट्रैक्शन है। तो इस क्वेश्चन के आंसर को हम दो कंसेप्ट से समझेंगे। तो पहला कंसेप्ट हम समझते हैं, न्यूरॉन की मेम्ब्रेन है, वहाँ पे मौजूद होते हैं सोडियम के वोल्टेज गेटेड चैनल्स जो कि खास वोल्टेज पे डिपेंड कर रहे होते हैं। तो जहाँ यहाँ पे अगर कोई थ्रेशोल्ड स्टिमुलस पहुँचता है तो स्टार्ट में कुछ सोडियम के चैनल्स ओपन होते हैं, फिर जब थ्रेशोल्ड पोटेंशियल होता है, जब वोल्टेज पहुंचता है माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट तक, तो एकदम से सारे सोडियम चैनल्स ओपन कर दिए जाते हैं, जिसकी वजह से सोडियम की अंदर की तरफ मूवमेंट हो जाती है और इसको हम बोलते हैं कि ये डीपोलराइजेशन है और ये एक्शन पोटेंशियल है। तो यहाँ पे सोडियम के वोल्टेज गेटेड चैनल्स दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स पर डिपेंड कर रहे होते हैं। ये एक ख़ास वोल्टेज पे डिपेंड कर रहे होते हैं और ये ज़्यादा डिपेंड कर रहे होते हैं कैल्शियम आयन की प्रेजेंस पर एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में। अगर कैल्शियम एक ख़ास लिमिट में एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में मौजूद होता है तो ये इन वोल्टेज गेटेड चैनल को एक ख़ास ज़रूरत के मुताबिक ओपन करता है और ज़रूरत के मुताबिक उसको क्लोज़ करता है। अगर कैल्शियम का लेवल डिक्रीज़ हो जाता है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, अपनी नॉर्मल लिमिट से डिक्रीज़ हो जाता है, तो ये सोडियम के चैनल्स को ओपन कर देता है, क्योंकि सोडियम के चैनल्स के लिए कैल्शियम होना चाहिए। अगर कैल्शियम नहीं है तो वो चैनल्स ओपन हो जाते हैं। यहाँ पे हमने लिखा हुआ है कि calcium ions are responsible for the cell permeability for sodium ions. तो सोडियम अंदर जाता है कैल्शियम की वजह से, अगर कैल्शियम नहीं है तो वो चैनल्स एक्टिवेटेड स्टेट में रहते हैं, वो कंटिन्यूसली ओपन होते हैं। तो अगर ऐसे न्यूरॉन की मेम्ब्रेन को स्मॉल स्टिमुलस भी मिलता है जो कि एक थ्रेशोल्ड लेवल का नहीं होता है, तब भी इनके चैनल्स ओपन हो जाते हैं और अंदर सोडियम की इन्फ्लक्स स्टार्ट हो जाती है, डिपोलराइजेशन हो जाती है, जिसकी वजह से न्यूरॉन एक्साइटेबल स्टेट में आ जाता है और ये अपने साथ मसल को भी एक्सेसिव स्टिमुलेशन देना स्टार्ट कर देता है, तो मसल कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट कर देते हैं जिसको हम बोलते हैं स्पाज्म। और अगर यही मसल कॉन्ट्रैक्शन स्पाज्म में बहुत देर के लिए रहते हैं तो इसको हम बोलते हैं टेटनी। ये टेटनी अगर हमारे रिस्पायरेटरी मसल में हो, अगर वो टेटनिक कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट कर दे तो अगर रिस्पायरेटरी मसल प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन नहीं करेंगे बल्कि वो कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में रहेंगे तो हमें रिस्पायरेशन में प्रॉब्लम होगी, जिसकी वजह से डेथ कॉज हो सकती है। और अगर यही टेटनिक कॉन्ट्रैक्शन हमारे कार्डिक मसल्स में हो, उनकी प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन ना हो, बल्कि हार्ट कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में रहे तो उसकी पंपिंग की एबिलिटी इफेक्ट हो सकती है, जिसकी वजह से डेथ कॉज हो सकती है। तो यह हमने समझ लिया, एक कंसेप्ट हमने जिक्र किया कि जो वोल्टेज गेटेड चैनल है सोडियम के, उनके लिए कैल्शियम मौजूद होना चाहिए। अगर कैल्शियम नहीं है तो वो चैनल्स एक्टिव हो जाते हैं, वो कंटिन्यूसली ओपन रहते हैं। अगर उनको स्टिमुलस मिले या ना मिले, अगर कोई थ्रेशोल्ड लेवल का स्टिमुलस ना भी हो, हल्का सा भी कोई स्टिमुलस हो, तो तब भी ये ओपन हो जाएंगे और ये हर टाइम ओपन रहेंगे। अगर कैल्शियम नहीं है हमारे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में तो कैल्शियम के अंदर की तरफ इन्फ्लक्स होगी और हमारा न्यूरॉन हर टाइम हाइपर एक्साइटेबल स्टेट में रहेगा, जिसकी वजह से उसने मसल को भी अपने साथ कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में लेकर आ जाना है। तो ये आपने कंसेप्ट समझ लिया एक आंसर का। तो अब हम दूसरा कंसेप्ट समझते हैं। तो बात स्टार्ट होगी रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल से। न्यूरॉन की मेम्ब्रेन में रेस्टिंग की कंडीशन में अंदर नेगेटिव चार्जेस भी होते हैं और पॉजिटिव चार्जेस भी होते हैं, लेकिन चूंकि नेगेटिव चार्जेस का नंबर ज़्यादा होता है as compare to positive charges, इसलिए हम कहते हैं कि अंदर ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है। और बाहर पॉजिटिव चार्जेस भी हैं और नेगेटिव चार्जेस भी हैं, लेकिन चूंकि पॉजिटिव चार्जेस का नंबर बाहर ज़्यादा होता है इसलिए हम बोलते हैं कि बाहर यानी कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी होती है। अगर हम किसी माइक्रो वोल्ट मीटर से ट्रांस मेम्ब्रेन पोटेंशियल मतलब कि अक्रॉस the membrane potential को मेजर करें तो वो होगा माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट्स, और ये माइनस साइन साइन इंडिकेट कर रहा होता है कि अंदर ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव आइंस मौजूद होते हैं। अब यहाँ पे हम उन आइंस को भी देखते हैं। हमने इससे पहले भी डिस्कस किया था कि सोडियम बाहर ज़्यादा मौजूद होता है, टेन टाइम ज़्यादा मौजूद होता है as compare to inside, inside भी मौजूद है। तो अगर फॉर एग्जांपल सोडियम के हंड्रेड आइंस मौजूद है तो बाहर सोडियम के वन थाउजेंड आइंस मौजूद होंगे। और इसी तरीके से पोटेशियम अंदर ज़्यादा अमाउंट में होता है एज़ कंपेयर टू आउटसाइड, अंदर वो थर्टी टाइम्स ग्रेटर अमाउंट में है एज़ कंपेयर टू आउटसाइड। तो अगर बाहर हंड्रेड आइंस मौजूद है तो अंदर मौजूद होंगे थ्री थाउजेंड आइंस ऑफ पोटेशियम। तो अगर हम अंदर पॉजिटिव चार्जेस को प्लस कर दें, सोडियम और पोटेशियम के चार्जेस को प्लस कर दें, तो ये थ्री थाउजेंड है और ये है वन हंड्रेड, तो ये दोनों प्लस होकर थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड यानी कि थर्टी वन हंड्रेड बन जाते हैं। तो यहाँ पे हम लिख भी लेते हैं कि ये हमारे पास three thousand and one hundred ions हो जाते हैं और ये है वन थाउजेंड और ये है हंड्रेड, तो ये हमारे पास हो जाते हैं इलेवन हंड्रेड आइंस। तो अब ये देखिए जो थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड हम पॉजिटिव चार्जेस हैं वो ज़्यादा है as compare to eleven hundred charges. तो यहाँ पे अभी भी स्टिल भी ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव है अंदर, लेकिन हम फिर कह रहे हैं कि बाहर इलेक्ट्रोपॉजिटिव ज़्यादा है, तो ये कैसे, इस बात को समझते हैं। इस बात में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा होता है कैल्शियम।
बाहर कैल्शियम ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू इनसाइड। अंदर भी मौजूद है लेकिन बाहर ज़्यादा अमाउंट में मौजूद होता है। तो कैल्शियम के ऊपर जैसे कि हमें पता है कि डबल पॉजिटिव चार्ज है, सोडियम के ऊपर सिंगल पॉजिटिव चार्ज होता है। तो बाहर अगर ये आइंस मौजूद है भी, 1100 आइंस मौजूद है भी, तो इसके साथ प्लस हो जाता है कैल्शियम, सॉरी कैल्शियम के चार्जेस भी, तो इसलिए हम कहते हैं कि बाहर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा आ जाता है, कैल्शियम की वजह से ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। अगर अकेला सोडियम मौजूद होता तो पॉजिटिव चार्ज ना आता, क्योंकि सोडियम और पोटेशियम के आइंस कम मिकदार में हैं बाहर, बाहर इस कैल्शियम की वजह से इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी इंक्रीज़ हो जाती है। मैंने इस यहाँ पे शो भी किया हुआ है कि इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी बाहर ज़्यादा होती है। अब यहाँ पे हम समझते हैं कि अगर Hypocalcemia हो जाता है तो ये देखिए कैल्शियम का लेवल अगर एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में कम हो जाता है तो अगर बाहर कम है तो it mean के अंदर ज़्यादा है, क्योंकि हमने सारा का सारा कैल्शियम अंदर भिजवा दिया है इसलिए बाहर कम पड़ चुका है। तो अंदर अब कैल्शियम है और पोटेशियम है। अब यहाँ पे पॉजिटिविटी को देखें, ये पॉजिटिविटी या यहाँ का जो माइनस सेवेंटी वोल्टेज है ये बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि अंदर कैल्शियम ज़्यादा है। अंदर क्यों कैल्शियम ज़्यादा है? क्योंकि बाहर कैल्शियम कम है, तो हम ये वोल्टेज को चेंज कर देंगे। ये माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट का जो वोल्टेज है उसको माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट तक लेकर आ जाएंगे। और यही हमने बात की थी कि ये थ्रेशोल्ड पोटेंशियल है, ये एक ऐसा वोल्टेज है जो कि बहुत ज़्यादा सोडियम के चैनल्स को ओपन करने की एबिलिटी रखता है। तो इसी पोटेंशियल पर हम सोडियम के चैनल्स ओपन हो जाएंगे और सोडियम के अंदर की तरफ इन्फ्लक्स स्टार्ट हो जाएगी। तो सारी बात मैं अगेन रिपीट कर देती हूँ, यहाँ पर है। अगर कैल्शियम बाहर कम हो जाता है तो रिलेटिवली सोचिए, रिलेटिव कंसंट्रेशन इनसाइड ज़्यादा हो जाएगी। तो अब अंदर तो मौजूद है पोटेशियम, तो फिर कैल्शियम और पोटेशियम का चार्ज प्लस हो जाएगा, तो ये माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट के वोल्टेज को चेंज कर देंगे, क्योंकि बाहर तो सिर्फ सोडियम रह जाएगा। और हमने ये जिक्र किया कि सोडियम की कंसंट्रेशन इतनी ज़्यादा नहीं होती है कि वो पॉजिटिविटी को कंट्रीब्यूट कर सके, यहाँ पे तो कैल्शियम की वजह से कंट्रीब्यूशन हो रही होती है। तो अगर वोल्टेज चेंज होता है इनसाइड, इनसाइड अगर ज़्यादा पॉजिटिव चार्जेस हो जाते हैं तो फिर तो वोल्टेज चेंज हो जाता है, फिर तो वो माइनस सेवेंटी नहीं बल्कि माइनस सिक्सटी तक चला जाता है, जो कि एक थ्रेशोल्ड पोटेंशियल होता है। तो यहाँ पे हमने देखा कि अगर एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में कैल्शियम का लेवल डाउन हो जाता है तो इनसाइड ज़्यादा हो जाता है और इनसाइड फिर वो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी को कंट्रीब्यूट कर रहा होता है, तो वोल्टेज को चेंज कर देता है, जिसकी वजह से सोडियम के चैनल्स ओपन, अंदर की सोडियम की तरफ इन्फ्लक्स, डीपोलराइजेशन, तो न्यूरॉन हाइपर एक्साइटेबल स्टेट में आ जाएंगे और इसी तरीके से मसल्स भी एक्साइटेबल स्टेट में आ जाएंगे। तो ये हमने जब बात की थी कि कैल्शियम का लेवल ब्लड में कम हो जाता है या ज़्यादा हो जाता है तो वो किस तरीके से हमारे न्यूरॉन्स को या हमारे मसल्स को इफ़ेक्ट कर रहे होते हैं। और इस आंसर के जो अपोजिट कंसेप्ट है, यानी अगर हाइपर कैल्सीमिया हो जाता है तो क्या इफ़ेक्ट होता है, तो वो आप इसी क्वेश्चन के साथ रिलेशन में पढ़ सकते हो। तो ये हमारे पास था कि कैल्शियम किस तरीके से इफ़ेक्ट कर रहा होता है हमारे न्यूरॉन्स को और हमारे मसल्स को। होप सो आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको समझ नहीं आई है तो दोबारा इस वीडियो को देखें, जो कंसेप्ट है अपना उसको क्लियर करने की कोशिश करें। अगर एक दफ़ा आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो आपसे ये बात कभी भी नहीं भूलेगी इंशाअल्लाह।